दोस्तों नमस्ते। उमंग में आप सबका स्वागत है।
मैं हूँ वंशज।
और मैं हूँ रिया।
और हम दोनों को कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता है।
वंशज तुमने क्या कभी गिलहरी देखी है?
हाँ मैंने तो बहुत सारी गिलहरी देखी है।
लेकिन कहाँ देखी?
अपनी नानी के घर के बगीचे में। वहाँ पर बहुत सारी गिलहरी है।
अरे वाह फिर तो बड़ा मज़ा आएगा। तो हो जाए गिलहरी पर कहानी।
कहानी आधी अधूरी।
आओ बच्चों, तुम्हें तुम्हारे जैसे ही एक बच्चे से मिलवाती हूँ। नाम है उसका मिट्ठन। तुम्हारी तरह मिट्ठन को भी हमेशा ही छुट्टियों का इंतज़ार रहता। और भाई, इंतज़ार हो भी क्यों ना? नानी के घर जाने का मौका जो मिलता है है ना? और मज़ा तो तब आता जब पड़ोस के सभी बच्चे नानी के घर के पास आम के बाग में इकट्ठा होकर खूब हँसते खेलते और हुड़दंग मचाते। <laughs> इस बार नानी के घर में वो पहला दिन हर बार की तरह मिट्ठन को बहुत अच्छा लगा। नानी ने खूब सारा प्यार किया, खूब खिलाया पिलाया, पुचकारा। बस, नानी की एक ही बात ना मिट्ठन को अच्छी नहीं लगती थी। नानी धूप में बाग में खेलने के लिए मिट्ठन को रोकती। शैतान मिट्ठन ने नानी के सोने का इंतज़ार किया। जैसे ही नानी ने खर्राटे मारने शुरू किए, मिट्ठन ने चुपचाप चप्पल पहनी और कहाँ भागा? बाग की ओर। उसके हाथ में एक टोकरी थी। मिट्ठन पहुँच गया एक घने पेड़ के नीचे, जाकर बैठ गया। पर भाई दोपहर का समय था, दूर दूर तक कोई साथी दिखाई नहीं दे रहा था। मिट्ठन सोचने लगा, क्या करूँ क्या करूँ, कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है, क्या करूँ।
हम्म, उसने अपनी टोकरी में हाथ डालकर कुछ मूंगफलियाँ निकाली और छिलकों को तोड़कर मूंगफली के दाने मुँह में डालकर छिलकों को दूर दूर फेंकने लगा। लो भाई, ये तो उसका खेल ही बन गया। छिलका तोड़ता, मूंगफली का दाना निकालता, मुँह में डालता और छिलकों को दूर दूर तक फेंक देता। तभी उसने कुछ देखा। अरे, ये क्या है? ये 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 तो हाँ, उसने देखा कि कुछ गिलहरियाँ फुदकते फुदकते आईं और छिलकों को उठाकर फुर्ती के साथ दूर भाग गईं। मिट्ठन को तो मजा आने लगा। अब उसने बिना छीले हुए मूंगफली फेंकनी शुरू कर दी। एक, दो, तीन, पता नहीं कितनी सारी फेंक दी। <laughs> गिलहरियाँ फिर से आती और मूंगफली उठाकर भाग जाती। आहा, कितनी सुंदर सुंदर गिलहरियाँ हैं। आह, मेरा तो मन कर रहा है एक दो को टोकरी में बंद करके नानी को दिखाने के लिए ले जाऊँ। लेकिन इन्हें पकड़ने के लिए तो इन गिलहरियों के पीछे पीछे भागना पड़ेगा। लो भाई, मिट्ठन ने सोचा कि इन गिलहरियों को पकड़े तो इन गिलहरियों को पकड़ने के लिए उनके पीछे पीछे भागने लगा। पर गिलहरियाँ बहुत शरारती, मूंगफली उठाती और उठाकर झट से भाग जाती। मिट्ठन बस यही कहता रह जाता, नानी तो मुझे कहती है मिट्ठन तुम कितने शैतान हो, एक जगह बैठते ही नहीं हो। अब कोई नानी को बताए ये गिलहरियाँ कितनी शैतान हैं, एक जगह बैठती ही नहीं है, हम्म, पकड़ में ही नहीं आती हैं। मिट्ठन ने एक बार फिर कोशिश की। कुट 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 मूंगफली खाती एक गिलहरी को पकड़ने के लिए मिट्ठन ने जैसे ही हाथ बढ़ाया, गिलहरी चुटकियों में मिट्ठन के देखते ही देखते उड़ते हुए थोड़ी दूरी पर कूद गई। हाँ, ये कैसी गिलहरी है, जोड़ सकती है? मिट्ठन ने फिर कोशिश की, लेकिन गिलहरी उसके हाथ नहीं आई। वो गिलहरी को नहीं पकड़ पाया। मैं तो भागते भागते थक गया हूँ और ये गिलहरी मेरी पकड़ में ही नहीं आ रही है, क्या करूँ? उधर दूसरी तरफ गिल्लू गिलहरी दूर खड़ी हंस रही थी।
हम गिलहरियों को पकड़ना इतना आसान नहीं है, क्योंकि हम बहुत तेज़ी से काम करती हैं। मिट्ठन बोला, तुम तो उड़ सकती हो। हाँ, तुम्हारी पूंछ कितनी सुंदर है। गिल्लू गिलहरी ने कहा, नहीं मिट्ठन, मैं कोई चिड़िया नहीं हूँ जो उड़ सकूँ। मैं तो बस इतनी तेज छलांग लगाती हूँ कि लगता है कि मैं उड़ रही हूँ। और ये मेरी घनी पूंछ जिसकी तुम तारीफ़ कर रहे हो ना, मुझे पेड़ से नीचे उतरने में मदद करती है। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। तुम हम गिलहरियों को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। मिट्ठन घबरा गया, बोला, नहीं नहीं, तुम ना मुझे अच्छी लगी, सोचा तुम्हें पकड़कर घर ले जाऊँ, नानी को दिखाऊँ और तुम्हारे साथ खूब खेलूं। हम्म, देखो मिट्ठन, जैसे तुम्हें अच्छा लगता है कि तुम घर के बाहर खेलने जाओ, कभी इधर घूमो, कभी उधर घूमो, वैसे ही हम सब पशु पक्षियों को भी अच्छा लगता है कि हमें कोई बंद करके ना रखे, हमें मस्ती करने दे। हाँ, हम ना खाने की तलाश में फुदकती हैं और अपना मन बहलाती हैं। मिट्ठन को गिल्लू गिलहरी की बातें इतनी अच्छी लगी, इतनी अच्छी लगी कि उसने तो गिल्लू से वादा ही कर लिया। उसने कहा, नहीं नहीं, अब कभी भी किसी जानवर को मैं परेशान नहीं करूँगा। हाँ, मैं बिल्कुल परेशान नहीं करूँगा। ना मैं किसी जानवर को पत्थर मारूँगा, ना मैं किसी जानवर के पीछे भागूँगा, ना मैं किसी जानवर को पकड़ने की कोशिश करूँगा। बस तुम्हारे साथ रोज यहाँ बाग में खेलने आऊँगा, ठीक है? गिल्लू बोली, हाँ हाँ मिट्ठन, हम दोनों मिलकर खेलेंगे। कल भी आना, परसों भी आना, जब तक तुम अपनी नानी के घर हो रोज आना। मैं ही नहीं, मेरी बाकी सहेलियाँ और दोस्त भी आएँगे तुम्हारे साथ खेलने, ठीक है? अच्छा, अब तुम घर जाओ, नानी तुम्हारा इंतजार कर रही होंगी। ठीक है, जाओ।
कहानी सुनने में बहुत मज़ा आया ना? हाँ, गिल्लू गिलहरी कितनी सुंदर थी।
वो तो उड़ भी सकती थी।
नहीं नहीं, वो उड़ नहीं सकती थी।
हाँ, सभी गिलहरियाँ फुदक फुदक के चलती हैं।
तो तुम ये बताओ, तुमने इस कहानी से क्या सीखा?
हमें कभी भी किसी जानवर को नहीं पकड़ना चाहिए।
हाँ, कहानी तो हमने सुन ली।
हम्म, हम इस कहानी का नाम क्या रखें? गिल्लू गिलहरी फुदक फुदक के उड़ने लगी।
हाँ, ये तो बहुत ही अच्छा नाम है। गिल्लू गिलहरी फुदकते फुदकते उड़ने लगी।
तो मज़ा आया ना? अगली बार फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ।
तब तक के लिए नमस्ते।
अभी आप सुन रहे थे उमंग बाल पत्रिका का ये अंश। कलाकार सुचित्रा सेन गुप्ता, ध्वनियांकन बटिलांग लिंदो, आलेख, वाचन, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन गीतिका उनियाल। प्रस्तुति C I E T N C E R T.